हेलो एवरीवन, आज हम करें Understanding Subjects Multidisciplinary क्या है, Interdisciplinary क्या है और Transdisciplinary क्या है। इसको हम डिटेल में समझेंगे, इसके एग्जांपल्स, इंट्रोडक्शन, इंपॉर्टेंस और डिसएडवांटेज। तो सबसे पहले हम चलते हैं Multidisciplinary अप्रोच क्या होती है उसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम करें Multidisciplinary अप्रोच। तो इसमें एक पहले एग्जांपल लेके चलते हैं, फिर इसके इंट्रो पे जाएंगे। तो according to this example, just suppose कि मान लो कोई एक मुद्दा है जैसे कि क्लाइमेट चेंज, उसके ऊपर बात हो रही है, तो उसके ऊपर अलग अलग फील्ड के लोग बैठे हुए हैं एक टेबल पे, जैसे पॉलिटिशियंस भी बैठे हुए हैं, क्लाइमेटोलॉजिस्ट भी बैठे हुए हैं। तो सबके क्या है व्यूज़ अलग अलग होंगे। जो क्लाइमेटोलॉजिस्ट हैं वो क्लाइमेट कैसे चेंज हो रहा है आने वाले टाइम में उसकी बात करेगा। पॉलिटिशियन जो है वो बात करेंगे कि लोगों पर रिस्ट्रिक्शंस कैसे लगाई जाए ताकि पोल्यूशन को कम किया जा सके। जो सोशोलॉजिस्ट हैं वो बात करेंगे कि लोगों को जो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से, उसमें वो क्या करेगी। इकोनॉमिक्स जो है वो बताएंगे कि कैसे इकोनॉमी जो है वो चेंज हो रही है या डिक्रीज़ इंक्रीज़ हो रही है, तो वो उसके इम्पैक्ट को कैसे बचाया जाए। तो अलग अलग जो फील्ड के लोग हैं अलग अलग बात करेंगे, ठीक है, अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ देंगे, लेकिन वो आपस में इंटीग्रेट नहीं कर रहे हैं। मींस कि ये दोनों आपस में मिलकर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, ठीक है, बस अपने अपने व्यूज़ दे रहे हैं, अपने वे से उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं क्या कर सकता हूँ एज अ पॉलिटिशियन, मैं क्या कर सकता हूँ, या एज अ क्लाइमेटोलॉजिस्ट मैं क्या कर सकता हूँ, मैं वो वो करूँगा। लेकिन आपस में क्या कर रहे हैं, मिल नहीं रहे हैं, इंटीग्रेट नहीं कर रहे हैं। तो इस अप्रोच को Multidisciplinary कहते हैं। ऐसे ही अगर एक क्लासरूम के अंदर एक टीचर Multidisciplinary अप्रोच जब अप्लाई करती है तो उसका मतलब क्या होता है कि जस्ट सपोज करो कि टीचर जो है वो सोशल साइंस पढ़ाने वाली है, ठीक है, तो उसके अंदर वो टॉपिक आया है क्लाइमेट चेंज का, तो टीचर क्या करेगी कि मान लो कि उनकी बुक्स में सिर्फ क्लाइमेटोलॉजिस्ट के बारे में दिया हुआ है कि क्लाइमेटोलॉजिस्ट है उनका वर्क क्या होता है और जो पॉलिटिशियंस है वो इसके ऊपर क्या करते हैं, बाकी मुद्दे नहीं दिए गए, बाकी चीज़ें नहीं दी गई। तो टीचर क्या है, as a multidisciplinary approach का यूज़ करके एक बच्चे को डिफरेंट वेज बता सकती है कि एक ही प्रॉब्लम के अलग अलग सोल्यूशन कैसे हो सकते हैं या एक ही प्रॉब्लम के जो है अलग अलग जो है पॉइंट ऑफ व्यूज़ कैसे हैं, ठीक है, कि एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें कैसे अलग अलग व्यूज़ के ऊपर जाना पड़ेगा। तो टीचर जो है उसको अलग अलग फील्ड के बारे में एक्सप्लेन कर सकती है क्लाइमेट चेंज के ऊपर, अगर उसको लिखना है तो ये ये मुद्दे को लिख सकता है, ठीक है, लेकिन उसको अलग अलग वे से बता रही है, उसका जो एक प्रॉपर सोल्यूशन क्या होगा या इंटीग्रेशन क्या होगा उसको नहीं बता रही है, जस्ट उसने व्यूज़ एक्सप्लेन कर दिए। तो इस तरह से क्लासरूम में Multidisciplinary अप्रोच का यूज़ किया जा सकता है। इसको हम एक और एग्जांपल से समझते हैं, फिर हम इंट्रोडक्शन। जैसे हमारे पास एक और एग्जांपल है इंडिया पाक कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है, तो इसमें हमारे पास अलग अलग मुद्दे रहते हैं, पॉलिटिशियन का आपस में कॉन्फ्लिक्ट रहता है, रिलीजियंस का आपस में रहता है, टेरर का रहता है, वाटर डिस्प्यूट्स रहते हैं, कश्मीर प्रॉब्लम तो है ही। तो ये सारे जो है, अब मान लो कि पॉलिटिशियन चाहे कि हम जो है रिलीजियस से इंटीग्रेट कर लें, आपस में मिल जाएं और मिलकर उस मुद्दे को सॉल्व करें, ठीक है, तो उस केस में हम उसको कहते हैं Interdisciplinary अप्रोच। या फिर इसको और ज़्यादा अगर आपस में मिल जाए, मतलब सिर्फ प्रॉब्लम सोल्यूशन पे बात करें, डजेंट मैटर वो अपना फील्ड नहीं देखे, तो वो उसको हम Transdisciplinary अप्रोच कहते हैं। और उसमें फिर आगे स्टेक होल्डर्स भी अगर कनेक्ट हो जाएँ और भी लोग आगे आगे से जो है ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो मिक्स हो जाए, तो वो Transdisciplinary अप्रोच हो जाती है। मींस जैसे जैसे इंटीग्रेशन बढ़ता जाता है वैसे वैसे अप्रोच का नेम जो है वो अलग हो जाता है। तो ऐसे हमारे पास ये जो है मिलना नहीं चाहते, ठीक है, एक मुद्दे पे सब टेबल के अराउंड बैठे हुए हैं, काम कर रहे हैं, लेकिन जो है एक दूसरे से मिलना नहीं चाहते, अलग अलग अपना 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 काम करना चाहते हैं। तो उस केस के अंदर कि हैं तो साथ ही, ठीक है, बात तो साथ ही कर रहे हैं, बात तो साथ ही करनी पड़ेगी और हैं भी साथ, लेकिन स्टिल अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपना काम कर रहे हैं, आपस में इंटीग्रेट नहीं कर रहे हैं एक दूसरे से, तो उस केस को Multidisciplinary कहते हैं, ठीक है। तो इसका इंट्रोडक्शन देख, सबसे पहले क्या है कि Multidisciplinary के अंदर तीनों जो हैं इकट्ठे हैं लेकिन अलग अलग काम कर रहे हैं, अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे अडिग रहते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास इसमें मल्टीपल डिसिप्लिन्स हैं, ठीक है, जैसे कि हमने क्लाइमेट चेंज वाले एग्जाम्पल में देखा कि क्लाइमेटोलॉजिस्ट भी हैं, सोशोलॉजिस्ट भी हैं, इकोनॉमिक्स भी है, तो चारों देखो, चारों जो है अलग अलग एकेडमिक फील्ड है, ओके, और लेकिन वो मिलकर काम कर रहे हैं, working together but each drawing their own discipline knowledge, वो अपने डिसिप्लिन की जो नॉलेज है उसको ड्रॉ कर रहे हैं, आपस में इंटीग्रेट नहीं कर रहे हैं। Member cooperate in their contribution, जो सिर्फ अपने व्यूज़ देकर कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं, ना कि एक दूसरे को हेल्प आउट करके कर रहे हैं। डोंट इंटीग्रेट देयर पर्सपेक्टिव, अपने पर्सपेक्टिव को उनके पर्सपेक्टिव से इंटीग्रेट करने की कोशिश नहीं करते। मतलब उनका जो मेन मुद्दा है सोल्यूशन को सॉल्व करना हो ना हो, लेकिन हमारा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो हमारा ही रहेगा, वो दूसरे के साथ एक्सचेंज नहीं करते, ठीक है। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है उसको देखते हैं। डिसिप्लिनरी क्या है कि लर्न मोर एट वंस, बच्चा जो है अगर Multidisciplinary अप्रोच को टीचर क्लासरूम में अप्लाई करती है तो एक ही मुद्दे को वो अलग अलग उसके जो क्या क्या व्यूज़ रहते हैं उसको एक्सप्लेन करे तो एक ही बार में वो बहुत कुछ सीख सकता है। इससे उसकी क्रिटिकल थिंकिंग इंप्रूव होती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स इंप्रूव होंगी, उसकी जो इंटरेस्ट है वो डाइवर्सिफाई होगा, मतलब डाइवर्स होगा, बहुत जगह जगह पे जाएगा, वो सोशल साइंस भी पढ़ना पसंद करेगा, वो क्लाइमेटोलॉजी को भी पढ़ना पसंद करेगा, सोशोलॉजी को भी, इकोनॉमिक्स में क्या इफेक्ट आएगा वो भी पढ़ना पसंद करेगा। तो उसको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, यूनिक क्लासरूम एक्सपीरियंस होगा, कोलैबोरेशन स्किल्स जो हैं वो इसकी इम्प्रूव होंगी, करियर डेवलपमेंट में उसको हेल्प मिलेगी। इसके अलावा जब वो इतने Multidisciplinary मतलब अलग अलग फील्ड के लोग मिलकर काम करते हैं तो उससे कहीं ना कहीं एक्सेप्टेंस भी बढ़ती है एक दूसरे के लिए, एक पेशेंस भी बढ़ता है, इम्प्रूव अचीवमेंट और प्रोफेशंस, ठीक है, फ्यूचर करियर डेवलपमेंट भी होएगी। तो इस तरह से इतने सारे इसके बेनिफिट्स रहते हैं अगर Multidisciplinary को हम क्लासरूम में यूज़ करते हैं या फिर किसी और फील्ड में भी उसको यूज़ करते हैं। तो नेक्स्ट इसके देखते हैं कि इसके डिसएडवांटेज क्या है। डिसएडवांटेज क्या है, टाइम प्रेशर, ठीक है। तो इसमें जो है टाइम बहुत कंज्यूम होता है क्योंकि सबके पॉइंट ऑफ व्यू सुनो, फिर उसके क्या सोल्यूशन हो सकता है उस पर आओ, तो और वैसे भी उनको आपस में इंटीग्रेट तो करना नहीं है। तो Multidisciplinary अप्रोच के अंदर क्या है कि टाइम प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाता है और डिफरेंस इन बैकग्राउंड, तो डिफरेंट जो आ, क्या कहते हैं फील्ड के लोग आके बैठे हैं तो उनका सबका अलग अलग व्यू होता है, तो कई बार कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो सकता है। और क्या उनको कोलैबोरेट करने के लिए बार बार मिलना भी पड़ेगा, तो वो भी एक सिचुएशन हो जाती है। फिर depend upon the available resources, तो जितने रिसोर्सेज हैं उसी में ही सबको मिलकर काम करना पड़ेगा, तो ये भी एक, एक डिसएडवांटेज रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास Interdisciplinary अप्रोच। तो अब हमारे पास Interdisciplinary अप्रोच, तो इसको हम उसी एग्जांपल से समझते हैं। सबसे पहले कि क्लाइमेट चेंज वाला जो एग्जांपल था, तो उस केस में क्या है कि Multidisciplinary में वो इकट्ठे काम कर रहे थे लेकिन आपस में इंटीग्रेट नहीं कर रहे थे, लेकिन Interdisciplinary अप्रोच में वो आपस में इंटीग्रेट भी करेंगे। मीन्स उनको सोल्यूशन से मतलब है, उनको मतलब है कि सोल्यूशन आए, चाहे उनको एक दूसरे के विचारों को एक्सेप्ट करना पड़े, एक दूसरे के पर्सपेक्टिव को एक्सेप्ट करना पड़े, तो ठीक है। Interdisciplinary अप्रोच में वो एक दूसरे के क्लोज आ जाते हैं, एक दूसरे के विचारों को एक्सचेंज करते हैं। पॉलिटिशियंस भी रेडी होते हैं कि जो क्लाइमेटोलॉजिस्ट कह रहे हैं हम रेडी हैं उस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए, जो रिलीजियस कह रहे हैं उसको एक्सेप्ट करने के लिए, और मिलकर काम करते हैं, एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट हो जाते हैं, ठीक है। तो उस केस को हम Interdisciplinary अप्रोच कहते हैं। तो ऐसे ही मान लो कि क्लासरूम में अगर इस चीज़ को अप्लाई किया जाए तो टीचर कैसे पढ़ाएगी क्लासरूम में। मान लो कि फिजिकल एजुकेशन के ऊपर पढ़ा रही है, ईवीएस का कोई टॉपिक है उसमें फिजिकल एजुकेशन के बारे में पढ़ाया जा रहा है, तो उस केस के अंदर टीचर क्या कर सकती है, बच्चे को प्ले ग्राउंड में ले जा सकती है और उसको लॉन्ग जंप के बारे में सिखा सकती है। तो उसमें क्या है कि उसकी फ़िटनेस की बात भी होगी, बॉडी की बात भी होगी, लॉन्ग जंप में फिज़िक्स की भी बात होगी, ठीक है, कि कैसे कितने हाइट में कितने डिस्टेंस पे, तो वो मैकेनिज़्म जो रहता है उसकी बात होगी, तो फिज़िक्स की भी बात होगी, और वो कितना जंप लगाता है वो कैलकुलेशंस भी आती हैं, तो मैथ स्किल्स की भी बात हो गई, ठीक है। तो टॉपिक एक है लेकिन उसमें हमने तीन तीन चीज़ों के बारे में पढ़ लिया, फिजिकल एजुकेशन भी हो गई, ईवीएस भी हो गया हमारा, और फिज़िक्स भी होगी, मैथ स्किल्स भी हो गई, तो एक ही चीज़ में हम तीन चार चीज़ें इकट्ठे पढ़ रहे हैं। तो इस तरह के जो टॉपिक्स होते हैं उनको हम कहते हैं Interdisciplinary अप्रोच, कि बंदे ने काम तो एक किया लेकिन चार चीज़ें सीख गया, इंटीग्रेट कर गया, ठीक है। तो इस तरह से मुद्दे जो है वो आपस में मिक्स हो जाते हैं, इंटीग्रेट हो जाते हैं, ठीक है। इसको हम और समझते हैं इंट्रोडक्शन पिक्चर से भी और अच्छे से समझ सकते हैं कि कैसे जो है एक दूसरे के साथ वो इंटीग्रेट कर गए हैं, एक दूसरे के साथ मिल गए हैं। तो ये क्या है, integrate knowledge of a one two or more disciplines, ठीक है। जो दो एकेडमिक डिसिप्लिन्स हैं अलग अलग, जैसे फिजिक्स भी हो गया, मैथ्स भी हो गया, ये अलग अलग डिसिप्लिन्स हैं लेकिन वो क्या हो गए, इकट्ठे हो गए, इंटीग्रेट हो गई नॉलेज। फिर है मल्टीपल पर्सपेक्टिव, इसमें मल्टीपल पर्सपेक्टिव होते हैं, अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यूज़ होते हैं, वो मिक्स हो जाते हैं। क्रॉस डिसिप्लिनरी बाउंड्रीज, एक दूसरे की जो बाउंड्रीज़ हैं उसको क्या कर देते हैं, क्रॉस कर देते हैं। Many intellectual social problem require interdisciplinary, तो जो बहुत क्या कहते हैं Interdisciplinary अप्रोच है उसमें क्या चाहिए, इंटेलेक्चुअल सोशल प्रॉब्लम्स चाहिए, ठीक है। तो उसको क्या है सॉल्व करने में Interdisciplinary अप्रोच बहुत बहुत हेल्प करती है हमें। फिर इसकी इंपॉर्टेंस क्या है उसको देखते हैं। पहले है कि different discipline can lead to greater creativity, ठीक है। कहीं ना कहीं मल्टीपल डिसिप्लिन्स होंगे तो क्रिएटिविटी बच्चे की बढ़ेगी कि बच्चा लॉन्ग जंप से कितना कुछ सीख रहा है, ठीक है। तो उससे क्या उसकी और क्रिएटिविटी बढ़ती है, एक्सप्लोर करता है वो टॉपिक्स की रेंज, बाउंड्रीज़ को क्रॉस करने की कोशिश करता है, मतलब एक लिमिटेड नहीं रहता कि उसको भाई सोशल साइंस पढ़नी है तो वहीं तक ही लिमिट है, वो उसके अंदर साइंस भी ले आएगा, मैथ्स भी ले आएगा, मतलब मल्टीपल चीज़ें कर सकता है। उसकी क्रिटिकल थिंकिंग, सिंथेसिस प्रोसेस जो है वो इम्प्रूव होता है, रिसर्च करने की जो उसके अंदर भावना है वो इंक्रीज़ होती है, फोस्टर होती है।
और बच्चा जो है, स्टूडेंट जो है, would have a many alternative ways to require knowledge, ठीक है, और उसके पास एक ही प्रॉब्लम के बहुत सारे सोल्यूशन आने लगेंगे, इस तरह से उसका ब्रेन काम करने लगेगा। और student cover topic in a more depth, ठीक है, जो बच्चा है वो और भी डेप्थ से उस चीज़ को सॉल्व करने की कोशिश करेगा, पढ़ने की कोशिश करेगा, क्योंकि उसके पास क्या है, डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स होते हैं एक ही चीज़ के, ठीक है। फिर इसके डिसएडवांटेज डिसएडवांटेज है वो क्या है, टाइम डिमांड, ठीक है, क्योंकि एक एक ही चीज़ के अंदर जब हम चार, मान लो कि एक क्लासरूम के अंदर टीचर एक ही चीज़ पढ़ा रही है फिज़िकल एजुकेशन की, तो उसका काम ख़त्म हो जाता है, लेकिन अब उसको चार चीज़ें और भी जोड़नी पड़ रही हैं, वो मैथ का भी बता रही है, वो उसके अंदर साइंस का भी बता रही है, तो ऑब्वियसली उसको टाइम भी ज़्यादा देना पड़ेगा, तो टाइम डिमांड जो है वो बढ़ जाती है। इंटीग्रेशन कन्फ्यूजन भी हो जाती है कई बार, ठीक है, आपस में एक दूसरे के अगर मुद्दे की लेके बात करें कि आपस में इंटीग्रेट करें तो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यूज़ होने की वजह से कन्फ्यूजन भी क्रिएट हो सकती है, क्लासरूम में भी क्रिएट हो सकती है। बच्चा जो है वो उसमें एक मान लो कि अगर उसका आईक्यू इतना अच्छा नहीं है या स्लो लर्नर है, तो एक चीज़ को ही बहुत टाइम लगाता है करने में, तो चार चार चीज़ें उसके सामने आ जाएगी कि मैथ भी साइंस भी, तो वो कंफ्यूज भी हो सकता है, ठीक है। फिर हमारे पास इसके अंदर जो है डिफरेंट पर्सनैलिटीज़, सबकी जो पर्सनैलिटीज़ हैं वो डिफरेंट होती हैं, सबके पॉइंट ऑफ व्यूज़ डिफरेंट होते हैं, तो कॉन्फ्लिक्ट ओपिनियंस आ सकते हैं और डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ के कारण एक दूसरे को हो सकता है वो एक्सेप्ट नहीं करें एक दूसरे के व्यूज़ को, तो ये सारी सिचुएशंस हमें Interdisciplinary अप्रोच में देखने को मिल सकती हैं। नेक्स्ट हम करते हैं Transdisciplinary अप्रोच। तो अब है हमारे पास Transdisciplinary अप्रोच। अब ये क्या है, इसके अंदर भी हमारे पास क्या इंटीग्रेशन होता है, लेकिन हायर लेवल का इंटीग्रेशन होता है, ठीक है। एक तो हायर लेवल का इंटीग्रेशन मतलब एक दूसरे में इतना घुस जाते हैं कि अपने पॉइंट ऑफ व्यूज़ को भी भूल जाते हैं, मतलब उनको सिर्फ सोल्यूशन से मतलब है कि सोल्यूशन हो, ठीक है, हमें डजेंट मैटर कि हमें किसकी बात माननी है, जो राइट है हम उसको एक्सेप्ट करेंगे। और दूसरा केस में स्टेक होल्डर्स भी आ जाते हैं कि मीन्स जैसे कि अगर कोई न्यू प्रोडक्ट बनाना है या कोई ऑर्गेनाइजेशन की हेल्प चाहिए, कोई एनजीओ की हेल्प चाहिए, तो वो सारे भी जो है फिर इन सबके साथ जो वो टेबल के अराउंड बैठे हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज हमारा टॉपिक है, तो उसमें वो पूरी तरह से इंटीग्रेट हो जाएंगे। पहले क्या था थोड़ा बहुत Interdisciplinary में क्या कि थोड़ा बहुत इंटीग्रेशन होता है आपस में, लेकिन इसमें पूरी तरह से इंटीग्रेशन हो जाता है और एक दूसरे का पता ही नहीं चलता कि कौन कौन सी फील्ड से है। और इसमें स्टेक होल्डर्स भी जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन वगैरह वो भी सब मिक्स हो जाती है, तो दोनों सारी जो चीज़ें हैं वो मिलकर उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लग जाती हैं। उनको सिर्फ प्रॉब्लम की सोल्यूशन से मतलब है, अपने व्यूज़ अपने पर्सपेक्टिव की परवाह नहीं होती, तो उस केस को हम Transdisciplinary कहते हैं। तो ये जो काम आता है हमारे पास रिसर्च फील्ड के अंदर भी बहुत काम आता है कि जब हमें कोई पर्टिकुलर चीज़ पे रिसर्च करनी है, हमें उसका सोल्यूशन निकालना है, तो अब उसमें मुझे कुछ भी पढ़ना पड़े, चाहे मुझे मान लो कि मैं एक मेडिसिन डिस्कवर कर रही हूँ, तो अब मुझे फिजिक्स में भी जाना पड़े, चाहे मुझे साइंस में जाना पड़े, चाहे मुझे बायोलॉजी में जाना पड़े, मैथमेटिक्स में जाना पड़े, I am ready to go, मैं कुछ भी स्टडी करने के लिए रेडी हूँ, मुझे बस सोल्यूशन पे आना है कि इस जो पर्टिकुलर डिसीज़ है इसकी मेडिसिन क्या हो सकती है। तो उस केस के अंदर हम क्या करते हैं, डिसिप्लिनरी अप्रोच, Transdisciplinary अप्रोच का यूज़ करते हैं। हम डॉक्टर्स के विजिट करते हैं, हमें मान लो ऑर्गेनाइजेशंस की हेल्प चाहिए तो हम सबको कोलैबोरेट कर लेते हैं, ठीक है। तो इस टाइप की जो सिचुएशंस है उसमें Transdisciplinary का यूज़ किया जाता है।
तो Transdisciplinary के अंदर क्या है, सबसे पहले तो यूनिटी ऑफ इंटेलेक्चुअल, सबसे पहले तो पर्सपेक्टिव ही एक हो जाता है कि भैया सोल्यूशन चाहिए, कैसे भी आए हमें नहीं पता। पहले क्या था Multidisciplinary में पर्सपेक्टिव अलग अलग ही रहते हैं, हमें सोल्यूशन से मतलब नहीं, हम अपने मुद्दे पे ही रहेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या है, वो एक दूसरे को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी हैं, वो एक ही पर्सपेक्टिव में आने के लिए रेडी हैं। फिर है गोइंग बियॉन्ड, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए एक दूसरे के डिसिप्लिन को क्रॉस करने के लिए भी रेडी, क्योंकि हर डिसिप्लिन का अपना एक एम होता है, हर डिसिप्लिन की अपनी बाउंड्रीज़ होती हैं, तो वो एक दूसरे को भी क्रॉस करने के लिए रेडी रहते हैं इसमें। फिर हमारे पास इसमें कि न्यू न्यू नॉलेज जनरेट होती है, हमारे पास रिसर्च करने के जो वेज़ हैं वो खुलते हैं, हाईएस्ट फॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन हो जाता है। पहले क्या है उसके अंदर Interdisciplinary के अंदर Interdisciplinary के अंदर इंटीग्रेशन होता है पर वो लो फॉर्म का होता है, लेकिन इसमें हाईएस्ट फॉर्म का इंटीग्रेशन होता है। इसमें जो है क्रॉस कर देते हैं हम बाउंड्रीज़ को, ठीक है। फिर नेक्स्ट इसकी इंपॉर्टेंस देखते हैं। तो सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंस है Transdisciplinary की, क्योंकि इसको हम रिसर्च फील्ड में यूज़ करते हैं तो हमें रियल लाइफ एक्सपीरियंस मिलते हैं, क्योंकि कुछ हम प्रोडक्टिव इसमें लेकर आते हैं, बहुत सारे लोगों की हेल्प से, ऑर्गेनाइजेशन की हेल्प से हम एक प्रोडक्ट निर्माण करते हैं, तो इससे हमें रियल लाइफ एक्सपीरियंस मिलता है। और डायनमिक और साइमल्टेनियस एक्शंस होते हैं, इसमें इकट्ठे मिलकर एक्शन लिया जाता है और जल्दी एक्शन होते हैं, ठीक है। फिर इसके अंदर हॉलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग आती है, आपस में यूनिटी ऑफ नॉलेज आती है, न्यू नॉलेज भी निकल कर आती है, रिसर्च होती है, क्रिटिकल थिंकिंग जो है वो हमारी इम्प्रूव होती है इसके अंदर, ठीक है। तो इस तरह से इसकी इंपॉर्टेंस है। डिसएडवांटेज में इसका वही रहेगा जैसे कि बाकी दो में रहा है कि टाइम प्रेशर या एक दूसरे में आगे जाके कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, एक दूसरे के ओपिनियन डेफर कर सकते हैं, तो इस तरीके से जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इसको आगे हम एक और इमेज से समझते हैं, तो इमेज से भी समझ सकते हैं। मैंने गूगल से डाउनलोड करी है कि डिसिप्लिनरी सबसे पहले क्या होता है हमारे पास, कि अलग अलग जो डिसिप्लिन्स हैं जैसे कि मैथ, साइंस, अलग अलग जो है हमारे पास ये क्या है, अलग अलग डिसिप्लिन्स हैं। तो जब ये आपस में इंटरेक्ट करते हैं, मीन्स एक दूसरे के साथ काम करते हैं टुगेदर, अपने पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं लेकिन इंटीग्रेट नहीं करते, तो उस केस को हम Multidisciplinary कहते हैं। जब आपस में इंटीग्रेट कर देते हैं, एक सोल्यूशन पे काम करने की कोशिश करते हैं, तो उसको हम Interdisciplinary कहते हैं। और फिर जब बिल्कुल ही एक हो जाता है, मीन्स पता ही नहीं चलता कि कौन कौन से फील्ड का है, ठीक है, उनको सोल्यूशन से मतलब है, लेकिन कॉम्प्लेक्स हो जाता है लेकिन एक हो जाता है, तो उसको हम Transdisciplinary कहते हैं। तो आप इसको भी शो कर सकते हैं। तो thank you so much for watching, stay blessed.